Hi everyone, it's me Hamza and you are watching HT Reacts. Welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, खैर खैरियत से होंगे। एक वीडियो हमें मिला है, ऐसे चलते फिरते मिला है। टाइटल देख के हम अट्रैक्ट हो गए, उसकी तरफ मुतवज्जह हुए और टाइटल कुछ ऐसे है कि 98 कंट्रीज़, 809 कंपनीज, 5 लाख पीपल। ना कभी देखा ना सुना। तो अभी या तो मुझे कोई बड़ा ग्रुप लग रहा है गौतम अडानी का या फिर अंबानी का या फिर टाटा ग्रुप लग रहा है, ये तो देखना पड़ेगा। अजम्पशन है, मुझे पता नहीं है एज सच, लेकिन देखना तो पड़ेगा क्योंकि हम हम क्यूरियस हो गए हैं। तो आइए शुरू करते हैं। उससे पहले हमारी रिक्वेस्ट है जनाब के सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए। कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय हमें दे सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। Three two one and
hello friends, जय हिंद।
hello.
हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है दोस्तों। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने बेंगलुरु में एशिया के सबसे बड़े एरो शो एरो इंडिया 2023 का उद्घाटन किया। यह पांच दिवसीय कार्यक्रम the runway to a billion opportunities विषय पर एरोस्पेस और रक्षा क्षमताओं में भारत की वृद्धि को प्रदर्शित करेगा।
सही।
एरो इंडिया 2023 में 98 कंट्रीज की करीब 809 कंपनियां हिस्सा ले रही हैं।
सही सही मैंने देखी थी न्यूज़। ओके
प्राइम मिनिस्टर ने कार्यक्रम का उद्घाटन करते हुए कहा कि एरो इंडिया भारत की नई ताकत और क्षमताओं को दर्शाता है।
शो में मैं समझ रहा था कोई कंपनी है, शो।
उन्होंने कहा कि भारत में बने तेजस विमान और आईएनएस विक्रांत भारत की क्षमता के उदाहरण हैं। भारत ने पिछले 8-9 वर्षों में अपने रक्षा उत्पाद क्षेत्र का कायाकल्प किया है।
हाँ, अब तकरीबन मेड इन इंडिया से सब कुछ चेंज हो गया।
उन्होंने कहा कि जो देश दशकों से सबसे बड़ा रक्षा आयातक था, वो अब दुनिया के 75 देशों को रक्षा उपकरण निर्यात कर रहा है।
फराहम करता है।
बीते 5 वर्षों में देश का रक्षा निर्यात 6 गुना बढ़ा है।
सुमित भाई, ये कोई एरो इंडिया इवेंट हो रहा है इंडिया के अंदर और सुनने में आ रहा है कि अरबों जो रुपए हैं वो भी लग रहे हैं।
Defence budget okay as always Cheema साहब तो तुम्हारे थोड़ी हैं।
इंडिया अपनी जो मिलिट्री माइट है वो दिखाना चाहता है और कहा जाता है ये एशिया का सबसे बड़ा एयर शो है।
<laughs>
आप क्या समझते हैं, क्या इंडिया अगले कुछ सालों में जो डिफेंस इक्विपमेंट है वो एक्सपोर्ट करने की कैपेसिटी में होगा?
होगा क्या कर रहा है भाई चीमा साहब, आपकी नॉलेज
ये एशिया का सबसे बड़ा एयर शो है। 98 कंट्रीज आ रही हैं, 5 लाख लोग, half a million people will come there.
सही। पाँच लाख पैसेंजर्स आएंगे, विजिट करेंगे, क्या बात है।
Bangalore में हो रहा है, मोदी जी गए थे, इनॉग्रेट किया, रक्षा मंत्री जी है, चीफ मिनिस्टर साहब है, सब डेलीगेट्स हैं, 3 4 5 दिन चलेगा। और इससे बड़ा एयर शो या तो यूएस में होता है या फिर एक रशिया में होता है। Is the third biggest air show in the world, Asia का नंबर 1 है। एक टाइम में इस लेवल का एयर शो सिंगापुर में होता था, चांगी में। चांगी एयर शो बड़ा फेमस होता था। मैं उन दिनों सिंगापुर रहता था तो मैंने भी देखा था ये सब, तो हमने पार्टिसिपेट भी किया था। बट तब ये और उसके सामने अगर आज मैं इसका स्टैचर देखूं, उसके सामने वो एयर शो बहुत छोटा लगता है, बहुत छोटी जगह, बहुत बहुत छोटा एयर शो है। एचएएल के पास बात करें तो करीब सात से दस बिलियन डॉलर की तो ऑर्डर बुक है चीमा साहब। सात साल आठ साल उनके हैंड्स आर कम्प्लीटली फुल। अभी आपको ये भी पता होगा बेंगलोर में ही एशिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर बनाने का कारखाना भी लगा जिसकी कैपेसिटी एक हज़ार है।
हेलीकॉप्टर हाँ जी फैक्ट्री का है।
तो ये जो और अब हम एमआरओ यहाँ ला रहे हैं, मेंटेनेंस ऑपरेशन रिपेयर और मेंटेनेंस रिपेयर ऑपरेशन या ओवरऑल जो कहना चाहे, जिसमें passenger to cargo converter, cargo to passenger converter, ये सब होते हैं।
हाँ जी वो रफाल का।
पहले ट्रेडिशनल बिजनेस सिंगापुर में होता था। तो India as aviation hub, India as destination, MRO destination, India as you know capability of capability capable hub. तो मैन्युफैक्चरिंग हो, एमआरओ हो या हब हो, हम सारे यहाँ ला रहे हैं। एयरपोर्ट हमने डबल कर दिए पिछले सात सालों में जो इंडिया में, और अभी हम इनको तीन चार गुना ला रहे हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल।
अभी आपको एक, एक चीज बताऊँ, आपने सुना होगा ग्रेटर नोएडा में एक एयरपोर्ट बन रहा है। To give an idea what we are doing, which is the Asia's biggest carbon neutral airport, biggest in the Asia, Heathrow से बड़ा एयरपोर्ट होगा ये। इसमें एक सिटी बनेगी Yamuna city.
हीथ्रो से बड़ा, हीथ्रो इतना फेमस है, उससे भी बड़ा।
Yamuna city will be two times Delhi and four times the Gurgaon. ये is a part of it, integrated city is a part of that airport. तो सेटल का डेवलपमेंट हो रहा और धीरे धीरे हमारा जो दो एयरक्राफ्ट है, जो बत्तीस सीटर बहत्तर सीटर का है, उसका भी डिजाइन अप एंड रनिंग है और by I think next four five years will have our own this छोटे जहाज। और अभी जो uh, हमारा जो करीब करीब आज से सात आठ दस साल पहले चार हजार हमारा चार्टर्ड प्लेन की डिमांड होती थी, जो बढ़ के चार मिलियन हो गई है। तो we will be soon not importing those छोटा डगलस डोनिया टाइप जो जहाज होते हैं, सेसना टाइप, उनको इम्पोर्ट ना करके सारे इंडिया में बना लेंगे और बहत्तर सीटर तक भी इंडिया में बनाना है। अब फोकस है कमर्शियल जहाज बनाना।
कमर्शियल जहाज़ बनाना। तो ये अ, मैं अमेज्ड भी हुआ हूँ और थोड़ा शर, शर्मिंदा भी हूँ। देखें अमेज्ड मैं ऐसे हूँ कि मतलब मुझे ये लगा था कि शायद कोई कंपनी है, नहीं, लेकिन ये भाई 98 कंट्रीज़ से ऑलमोस्ट 810 कंपनीज आ रही हैं इंडिया में एक शो में पार्टिसिपेट करने और उस शो को देखने, उस शो में जो पार्टिसिपेशन है अबाउट हाफ मिलियन पीपल हैं। इतना बड़ा इवेंट होगा कि उसको मैनेज करना, सोचो कितना कैसे मैनेज होगा वो। और फिर उससे जो आपके एम ओ यू साइन होंगे, अब आप देखें ना सुमित साहब जैसे बता रहे हैं कि एम आर ओ आएगा यहाँ पे, मेंटेनेंस और रिसर्च ऑपरेशंस, ये सब काम यहाँ होंगे। एविएशन इंडस्ट्री का आप समझ लें हब बन जाएगा इंडिया। और छोटे जो चार्टर प्लेन्स होते हैं, मतलब अभी तक आप देख लें जितनी भी जो है वर्ल्ड में कोई भी एयरलाइन है, वो सारे अपने एयरप्लेन्स जो हैं वो अमेरिका की कंपनीज जो हैं वहाँ से परचेज़ करते हैं। अब उनके पास एक अल्टरनेटिव होगा, जैसे इसरो जैसे ही मैदान में आया स्पेस की रेस में, और उन्होंने जिस तरह से अपनी एक उनका कह लें कि जो उनकी परसेंटेज है, जो उनका सक्सेस रेट है, वो उन्होंने दिखाया। तो वन वेब जो है, एक आपको पता है यूके की एक इंटरनेट कॉन्स्टलेशन बना रहे हैं वो, तो वो अपने सेटेलाइट्स जो है वो इसरो के थ्रू भेजते हैं। यानी उनके पास अब एक अल्टरनेटिव है, वो नासा या फिर चाइनीज़ स्पेस एजेंसी या फिर जो है वो स्पेस एक्स के बजाय वो प्रेफर करते हैं यहाँ पे आना। Same goes for the aviation. और इससे नक्शा बदल जाएगा। ख़ास तौर पे जैसे उन्होंने बताया कि चार हज़ार से चार मिलियन, मिलियन ही कहा था ना शायद, तो उस तक डिमांड इनकी पहुंच रही है प्लेन्स की। तो it's going to be a very productive project. और इससे जो जॉब्स क्रिएट होंगी, फिर लोग यहाँ पे ट्रैवल करेंगे। आप देखें ना, ट्रैवलिंग भी बढ़ेगी, प्रोडक्शन भी बढ़ेगी, रेवेन्यू भी बढ़ेगा, और पैसेंजर के साथ कार्गो भी इनिशिएट हो रहा है। तो आप देख लें कि हब बन जाएगा एक तरह का। और ये सब कहाँ हो रहा है? एक ऐसे कंट्री में जिसका पाकिस्तान का भी पार्ट होता था, और after seventy five years of independence of India and founding of Pakistan, अब पाकिस्तान को बनाया गया था, पाकिस्तान आज़ाद नहीं हुआ, आज़ाद तो भारत हुआ था। तो ये ये मैं हैरान हूँ कि मतलब हमारे पास इस तरह की पॉलिटिकल लीडरशिप क्यों नहीं आ रही, और इवन के इस्टेब्लिशमेंट भी इस तरह की क्यों नहीं आ रही जो चाहे वो जिस मर्ज़ी को आगे लेकर आएँ, लेकिन गोल तो ये होना चाहिए ना, मुल्क को आगे लेके जाना है, मुल्क की तरक्की करवानी है। But it seems to me के किसी का ये गोल है ही नहीं कि इस मुल्क को तरक्की करवानी है। इनका गोल ये है कि अपने आप को तरक्की करवानी है। आप देख लें हमारे जितने भी लीडरशिप है, वो जब जब यहाँ से हुकूमत में नहीं होते तो वो दुबई, अमेरिका, यूके, यूरोप वहाँ रहते हैं। और same goes for the establishment and judiciary, वो भी बाहर रहते हैं। तो सब अपने अपने आप को ही बड़ा करते जा रहे हैं, मुल्क के लिए कुछ नहीं कर रहे। और जो हमारी यूथ है वो भी आहिस्ता आहिस्ता अब ना उम्मीद सी होती जा रही है। क्या करें जनाब, आपको पता है कि जब किसी को अपॉर्चुनिटीज़ ना मिले तो वो फिर प्रेफर करता है कि यहाँ से चला जाए। तो हम ये देख रहे हैं कि हमारे जो ब्रेन्स हैं, एजुकेटेड ब्रेन्स, और जो कि कुछ चेंज ला सकते हैं, वो अब छोड़ छोड़ के जा रहे हैं इस मुल्क को, काइंड ऑफ ना उम्मीद से होते जा रहे हैं। लेकिन हिम्मत नहीं हारनी, शायद हदायत आ जाए। अब क्या करें, उम्मीद तो रखनी पड़ती है, उम्मीद पे दुनिया कायम है। Well well best wishes to you guys, आपका तो बेहतरीन सिस्टम चल रहा है। और हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा। See you guys.